हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल के माध्यम से हम ऑल ओवर इंडिया की पैरामेडिकल फार्मा इंडस्ट्री वैकेंसी कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे latest job notification paramedical regarding हम डिस्कस भी कर चुके हैं। तो आज हम फ्रेंड्स क्या आपको लाइव प्रोसेस दिखाएंगे वीडियो के माध्यम से कि आप UP pharmacy, Uttar Pradesh pharmacy council जो लखनऊ में सिचुएटेड है, उसमें जो आपका जो ऑनलाइन डिजिटल पोर्टल के माध्यम से जो फार्मासिस्ट का वर्क होता है उसको ऑनलाइन तरीके से आपको कर दिया गया है। तो उसका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो फॉर्म है वो आप किस तरीके से फिल करेंगे, कंटिन्यूस स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो फ्रेंड्स स्किप मत कीजिएगा वीडियो को, यदि आपने स्किप की तो आप फिर क्या करते हैं, कमेंट करते हैं। तो कमेंट करें तभी जब आप पूरी वीडियो को वॉच करें। तो आपको कोई भी क्वेरीज है तो वीडियो के रिगार्डिंग को तो हमें कमेंट सेक्शन बता सकते हैं, आपको हम रिप्लाई देंगे। तो फ्रेंड्स सिंपल ही आपको क्रोम ब्राउजर पर U P P C dot in पर सर्च करना है और सिंपल जैसे आप आएंगे तो इस तरीके से सबसे फर्स्ट नंबर पर उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो नेक्स्ट इंटरफेस है वो इस तरीके का ओपन हो जाएगा। वेबसाइट कंप्लीटली वर्क कर रही है फ्रेंड्स, इस तरीके का ऑफिशियल वेबसाइट है। सिंपली आप इसके स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करते हुए आएंगे तो नीचे आपका ये मेंशन है लेटेस्ट न्यूज़ एंड अलर्ट। इस पर जो सेकंड नंबर पे ये जो वेबसाइट है इस पर रेड कलर पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसका जो प्रोसीजर था, जो आईडी बनाने का, आईडी पासवर्ड जो क्रिएट करने का, वो हमने पहले आपको बता दिया है। यदि आपने हमारी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है, लॉगिन आईडी password create नहीं किए हैं, तो उस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, जिससे आप इजीली वहां से रजिस्ट्रेशन करके इस वीडियो को तब वॉच कीजिएगा। सिंपली आपको क्या करना है, जो लॉगिन आईडी इसे आप पहले सबसे पहले डेस्कटॉप साइट पे लेंगे ताकि आपको सिंपली इजीली दिख पाए। तो इस तरीके का आपको सबसे पहले रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने का प्रोसीजर हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था, तो आपका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। सबसे पहले आप लॉगिन करेंगे इसे, सिंपली अपना जो आपने रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर था उसे फिल करेंगे। उसके बाद में जो आपने पासवर्ड मेंशन किया था उसे फिल करके उसे लॉगिन करेंगे। इस तरीके से हम अब करते हैं। इस तरीके से सिंपल आप लॉगिन करेंगे और आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस इस तरीके का ओपन हो जाएगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, जो न्यू Pharmacist Ragistration करना चाहते हैं सभी कैंडिडेट मोस्टली, तो उनके लिए सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट जो मेंशन किया गया है रिक्वेस्ट फॉर Pharmacist Ragistration. तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना। जैसे ही आप सिंपली क्लिक करेंगे, सबसे पहले जो कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग नहीं पता वो डॉक्यूमेंट रिक्वायर जो रहेगा यहाँ पर मेंशन किया गया है, इसके रिगार्डिंग इसे यहाँ से क्लिक करेंगे और डॉक्यूमेंट को देख पाएंगे। सबसे पहले आप फर्स्ट पॉइंट पे देखेंगे apply for registration of pharmacist, simple इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक आपको दिख रहा होगा apply for registration a pharmacist, are you already registered as a pharmacist in pharmacy council of state other than Uttar Pradesh. क्या आप अदर किसी स्टेट फार्मेसी काउंसिल में उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल को छोड़कर के क्या एज रजिस्टर्ड Pharmacist काउंसिल से आप रजिस्टर्ड हैं या नहीं हैं? तो आपको नो पे सिंपली आपको क्लिक करना है। तो आपको जैसा कि आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा तो आपको सिंपली क्या है कि टाइटल और applicant first name, middle name and last name जो है आपका ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन हो जाएगा। उसके बाद में फिफ्थ पॉइंट पर आपको जेंडर फिल करना है, मेल हो या फीमेल हो, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर मेंशन करनी है। उसके बाद में प्लेस ऑफ बर्थ यहाँ पर मेंशन करनी है। उसके बाद में आप देख पाएंगे फादर्स नेम मेंशन करना है, रिलीजन आपका हिंदू मुस्लिम जो भी रिलीजन से आप बिलोंग करते हैं उसको फिल करना है, कैटेगरी यहाँ पर मेंशन करनी है आपको। उसके बाद आपका आधार नंबर क्या है वो मेंशन करना है, नेशनलिटी यहाँ पर मेंशन करनी है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से परमानेंट एड्रेस का मतलब होता है कि हाउस नंबर क्या है आपका। ये हाउस नंबर जो है फ्रेंड्स आपका जो आइडेंटिटी प्रूफ होता है, जो जो तुम्हारे पेरेंट्स का आइडेंटिटी प्रूफ होगा, पहचान पत्र जिसे बोलते हैं, उसमें ये जो हाउस नंबर आपका मेंशन होगा। आप देख सकते हैं यदि आप अपनी, अपनी मदर का या फादर का, उसमें आपका जो हाउस नंबर होता है वो मेंशन होता है, तो आप पहचान पत्र से जाकर के फाइंड आउट कर सकते हैं। यदि वहाँ से नहीं मिल पाता, आपको पहचान पत्र नहीं मिल पाता है, तो अदरवाइज आप इसका जो राशन कार्ड होता है उस राशन कार्ड पे ये जो हाउस नंबर मेंशन होता है। विलेज लोकेलिटी यहाँ पर मेंशन करेंगे आप किस विलेज से बिलोंग करते हैं। Name of the police station ये मैंडेटरी नहीं है, इसे आप फिल कर सकते हैं या नहीं, नहीं भी कर सकते, छोड़ भी सकते हैं। कंट्री जो मेंशन की गई है ऑटोमेटिक इंडिया हो जाएगा। स्टेट जो है आपका उत्तर प्रदेश यहाँ पर सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट जो है मथुरा मेंशन अपने ऑटोमेटिक हो जाएगी या फिर नहीं हो पाती तो आपको मेंशन करना है। पिन कोड अपना मेंशन करना है, अट्ठाईस जो भी है अट्ठाईस चौदह जीरो एक जो मथुरा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। उसके बाद में करस्पॉन्ड एड्रेस जो आपके सामने दिख रहा है सेम एज परमानेंट एड्रेस आपको क्लिक करना है। उसके बाद में नीचे जो ऑप्शन मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का, आपको सिंपल इस तरीके से सेव एंड नेक्स्ट ऑप्शन डाल देंगे। उसके बाद में यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल मांगी गई है। ये देखिए high school, intermediate, D pharma, B pharma, M pharma. आप हाई स्कूल और इंटर का जो है पासिंग ईयर बताएंगे, उसका कॉलेज का नेम बताएंगे। उसके बाद में आपका जो एग्जामिनेशन बॉडी क्या आती है, उत्तर प्रदेश बोर्ड ऑफ जो यूपी बोर्ड से किया है, आप सीबीएसई बोर्ड से किया है। उसके बाद में नेक्स्ट जो ऑप्शन है मैक्सिमम मार्क्स, कितने मार्क्स का आपके एग्जाम कंडक्ट कराए गए थे बोर्ड की तरफ से और आपने कितने ऑब्टेंड किए थे, आपकी कितने परसेंट बना, सीजीपीए होता है तो जैसे सीबीएसई में तो उस तरीके का आपको सीजीपीए मेंशन करना है। इंटरमीडिएट में इसी तरीके से इंटरमीडिएट मेंशन करना है। डी फार्मा यदि आपके पास में डी फार्मा क्वालिफाई है तो डी फार्मा ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में सारी डिटेल मेंशन करनी है। Name of the examination body यदि आपने Uttar Pradesh board of technical education से किया तो यूपीबीटी यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद में आपका कॉलेज इंस्टीट्यूट का नाम क्या है, कोर्स स्टार्ट कब किया था, किस ईयर में किया था, उसके कोर्स एंड कब हुआ है, उसका आप जो सी जी पी ए जो एप्लीकेबल होगा तो आप डालना, अदरवाइज मत डालना। मैक्सिमम मार्क्स कितने थे आपके बोर्ड में और ऑब्टेंड आपने कितने किए थे। उसके बाद में आपका परसेंटेज कितना बना है, सी जी पी ए है तो सी जी पी ए डालना है, अदरवाइज नहीं डालना है। ऐसे इसी तरीके से आप B pharma, bachelor pharmacy qualify candidate इस तरीके से यहाँ पर बी फार्मा अप्लाई कर सकते हैं और जो एम फार्मा से अप्लाई करना चाहते हैं वो एम फार्मा यहाँ पर फिल कर सकते हैं। Detail of the last degree obtained, आपका जो आपने जो डिग्री ऑब्टेंड की थी डी फार्मा या बी फार्मा या एम फार्मा की, वो यहाँ पर मेंशन करनी है। जो यहाँ पर इस तरीके से आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने D pharma, B pharma, M pharma का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपली डी फार्मा हम बता रहे हैं फ्रेंड्स, इसमें डी फार्मा या बी फार्मा हो तो आप डाल सकते हैं। रोल नंबर मेंशन करना आपका बोर्ड का जो आपको रोल नंबर मेंशन किया गया था। स्टेट यहाँ पर मेंशन करनी है, आप किस स्टेट के निवासी हो या फिर किस स्टेट से आपने पास आउट की है। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर मेंशन करनी है, पिन कोड नंबर मेंशन करना है। इंटर्नशिप डिटेल यहाँ पर मेंशन करनी है। डी फार्मा डिग्री होल्डर की जो इंटर्नशिप होगी ये मैंडेटरी नहीं है यहाँ पर, बट आपको ये फिल करना है क्योंकि आपने कब से आपकी इंटर्नशिप स्टार्ट हुई थी, थ्री मंथ की होती है डी फार्मा के लिए मोस्टली, तो आप सभी जानते हैं उसका जो एक डेट लिखी होती है वहाँ पर, इतने डेट से लेकर के इतने डेट तक आपका जो है कंप्लीट इंटर्नशिप हो चुका है। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल इस पर क्लिक करना है। और फ्रेंड्स इसमें आप जो ये परसेंटेज देख पा रहे होंगे, परसेंटेज आपकी ऑटोमेटिक ही फिल हो जाएगी। आपको परसेंटेज निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि आप जैसे ही मैक्सिमम मार्क्स लिखेंगे और ऑब्टेन मार्क्स लिखेंगे तो आपके सामने next interface open, next open लीजिए, ऑटोमेटिक ही आपकी परसेंटेज ओपन हो जाएगी। सिंपली आपको जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ से नेम डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट इंटरफेस जो होगा फ्रेंड्स, इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है फ्रेंड्स, इस तरीके से आप देख लेना फ्रेंड, अपलोड डॉक्यूमेंट यहाँ पर अब आपके अपलोड होंगे जो डॉक्यूमेंट हैं। सबसे पहले आपका जो फोटोग्राफ रहेगा, जेपीजे पीईजी की मैक्सिमम जो साइज़ रहेगा फोटो का वो आपका साढ़े तीन सौ के बी, three hundred fifty के बी का रहेगा, वो आपको घटाना पड़ेगा फ्रेंड्स। और सेकंड पॉइंट पे जो है आपका सिग्नेचर जेपीजे या जेपीजी फॉर्म में मैक्सिमम इसका जो साइज़ रहेगा वन हंड्रेड ट्वेंटी के बी का रहेगा, इसको यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं। Below document should be PDF format which size should not exceed one M B, एक हज़ार चौबीस के बी ईच। तो फ्रेंड्स जो अभी ये डॉक्यूमेंट आपको जो नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं इनका जो साइज़ होना चाहिए वन एम बी होगा और आपका जो पीडीएफ फॉर्मेट में इसे आप अपलोड कर सकते हैं, फोटो फॉर्म में इसे आप अपलोड नहीं कर सकते हैं, आपको पीडीएफ बना करके अपलोड करने हैं। तो यहाँ पर देखिए थर्ड पॉइंट पे हाई स्कूल की मार्कशीट, फोर्थ पे हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, फिफ्थ पे इंटरमीडिएट मार्कशीट, सिक्स पे इंटरमीडिएट सर्टिफिकेट, सेवन पे डी फार्मा मार्कशीट और एट पे डी फार्मा सर्टिफिकेट, नाइन पे डी फार्मा मार्कशीट, टेन पे बी फार्मा सर्टिफिकेट, इलेवन पे एम फार्मा मार्कशीट, ट्वेल्व पे जो है एम फार्मा सर्टिफिकेट, थर्टीन पे जो है इंटर्नशिप सर्टिफिकेट रहेगा। तो फ्रेंड्स आप, आप सोच रहे होंगे हाई स्कूल मार्कशीट और हाई स्कूल सर्टिफिकेट क्या होता है। यूपी बोर्ड में जब कोई कैंडिडेट पास आउट होता है उसे एक ही डिग्री मिलती है जिसे आप मार्कशीट बोलते हैं। तो आप क्या करेंगे, सर्टिफिकेट में भी मार्कशीट को ही अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर सिंपली आप समझ जाइएगा, इंटरमीडिएट का मार्कशीट भी उसी में अपलोड करना है, उसके बाद में सर्टिफिकेट में भी आपको मार्कशीट को ही अपलोड कर देना है। डी फार्मा मार्कशीट अपलोड करनी है, उसके बाद में डी फार्मा सर्टिफिकेट क्या बोलता है, आपका जो डिप्लोमा होता है उसे आप अपलोड करेंगे। उसके बाद में इंटर्नशिप सर्टिफिकेट को मेंशन करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप यहाँ पर इस पीडीएफ फाइल को अपलोड करेंगे। 14 पॉइंट पे जो मेंशन किया गया है, domicile of UP certificate issued within six month if you have complete D pharma B pharma from state other than UP. यदि आपने उत्तर प्रदेश से अदर किसी स्टेट से डी फार्मा बी फार्मा किया है और आप एज ए न्यू रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो आपके पास में सिक्स मंथ का सिक्स मंथ पहले जो इशू किया गया हो, जो डोमिसाइल है, करंट डोमिसाइल आपको बनवाना है, उसको अपलोड करेंगे। यदि आपने उत्तर प्रदेश से बाहर से फार्मेसी की है, फिफ्टीन फिफ्टीन पॉइंट पर जो मेंशन किया गया है, scanned copy of valid ID proof, Aadhaar card, voter ID, residence certificate, maximum file size दो सौ के we, declaration affidavit. तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है वो फिफ्टीन नंबर पर जो मेंशन किया गया है वो आपका आईडी प्रूफ रहेगा। स्कैन करके आपको आधार कार्ड का जो है यहाँ पर मेंशन करना है। तो सिक्सटीन नंबर पर जो है डिक्लेरेशन एफिडेविट, आपको एक एफिडेविट बनवाना है। मोस्टली जो पर्सनस जो आपके गए हों यूपीपीसी उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में, वहाँ पर एक एफिडेविट मिल जाए, वो एफिडेविट आपको तहसील से मिलेगा, वहाँ से आपको एफिडेविट लाना है, एफिडेविट को फिल करना है। एफिडेविट फिल करेंगे तो आपको यहाँ से चूज फाइल नंबर पे आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद में आप सिंपली देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक पॉइंट मेंशन किया गया है, इसको आप इस कंडीशन को क्लिक करेंगे इस तरीके से। आपको पहले इसे पढ़ लेना है कि क्या बोल रहा है। I hereby declare that all information submit by me in this application form is correct, true and valid. If you any ambiguity in the certificate produced by me in notice, my registration will be cancelled automatically with the immediate effect and the council will be completely free to take an action for which I myself will be responsible. तो फ्रेंड्स इसमें ये बोला गया है जो आपने सर्टिफिकेट जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं उनके लिए आप ही जिम्मेदार होंगे, आप ही उनके लिए क्या करेंगे, आप ही कोई क्लेम नहीं कर सकते हैं। और आपका क्या है कि यदि जो अथॉरिटी होगी उसको यदि ये डॉक्यूमेंट फेक लगते हैं तो वो क्या ऑटोमेटिक कैंसिल कर सकती है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। इसके लिए आप खुद जिम्मेदार होंगे यदि आपने कोई भी मिस्टेक की है तो आप केयरफुली इनको फिल करेंगे। सबसे पहले आप सेव एंड नेक्स्ट पे जैसे ही ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस इस तरीके का ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमने फिल नहीं किया है तो आप इनको हम फिल करेंगे, तो आपके बाद में बताते हैं। फ्रेंड्स जैसे ही आप चूज फाइल पे जैसे किसी भी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है पीडीएफ जैसे इस तरीके से हम डाउनलोड अपलोड करते हैं तो आपको इस तरीके का मैसेज मिलेगा सक्सेस का। तो तभी आपको क्या है कि आगे ओके करना है, नेक्स्ट डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन रहा। तो यहाँ पे सिंपली जैसे आप सभी को क्या है कि यहाँ पर देख पाएंगे जो भी डॉक्यूमेंट आपने फिल किए हैं यहाँ पर अपलोड किए हैं उन सभी को आप साइड से जो व्यू का ऑप्शन है यहाँ से सिंपली आप क्लिक कर देंगे तो आपके सामने जो डॉक्यूमेंट है उसकी पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी और इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए उनको देख भी सकते हैं, वॉच कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स एक बार जो सबमिट हो गया डॉक्यूमेंट वो दोबारा आपका ओपन नहीं होगा। तो फ्रेंड्स ये वेबसाइट पे आप ऑफिशियल वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो केयरफुली इस पर कीजिएगा। यदि आप पे कोई मिस्टेक हो गई है तो आप उसे प्रीवियस भी चेक कर सकते हैं। इस तरीके से प्रीवियस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। आप प्रीवियस पे जाकर के भी प्रीवियस पेज को देख सकते हैं, फाइनल सबमिट करने से पहले प्रीवियस देख सकते हैं। इस तरीके से आप लास्ट में आ जाएंगे और अब हम जो है इस तरीके से आप सभी को चेक कर पाएंगे। सभी डिटेल्स को ज़रूर चेक कीजिएगा फ्रेंड्स। यदि आपने चेक नहीं की, कोई भी आपसे मिस्टेक होगी तो आपको कोई प्रॉब्लम हो सकती है। सेव एंड, एंड नेक्स्ट पे जैसे ही सिंपली क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का और स-, इस कंडीशन को आपको फॉलो करना है। इस तरीके से सेव एंड नेक्स्ट पे ऑप्शन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो अब आपका इस तरीके से आपका एक फ-, जो पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी और इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये देखिए यूपी फार्मेसी काउंसिल का जो आपने फॉर्म जो फिल किया था वो इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा और इस तरीके से आप देख पाएंगे जो आपने प्रीवियस में जो आपने सारी जो फॉर्मेलिटी फिल की हैं, इस तरीके से आपने सभी को आप चेक कर पाएंगे। इस तरीके से ये आपने फॉर्म में फिल की थी जो भी सारी जो डॉक्यूमेंट थे, एलिजिबिलिटी थी। सबसे पहले लास्ट में आपको बैक और सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, उसमें आपको डिक्लेरेशन को क्या करना है, फॉलो करना है उस कंडीशंस को। उसके बाद में आप क्या कर पाएंगे, उसके बाद में आप देखिए यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट का जैसे ही ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से सक्सेस का ऑप्शन आ जाएगा और आपका जो रजिस्ट्रेशन वो सक्सेस हो जाएगा। इस तरीके से, इस तरीके से आपका जो सक्सेस हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या देखना है, इस तरीके से देख पा रहे होंगे यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर आपका जो है इस तरीके का, ये देखिए इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आपको। इस तरीके से आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। उसके बाद में आपका नेम जो रहेगा इस तरीके का रहेगा, रजिस्टर्ड नंबर ये है आपका, जो मोबाइल नंबर आपने रजिस्टर्ड किया था, परमानेंट एड्रेस जो है आपका ये रहेगा छः सौ चौंसठ डी मथुरा उत्तर प्रदेश अट्ठाईस चौदह इक्यासी। और टोटल अमाउंट पेबल जो है पंद्रह सौ पचास रुपये आपको पे करना है। अब आपको क्या है कि यदि आपने आपका जो एप्लीकेशन है उसमें एडिट करना है कुछ भी, तो आप एडिट पे क्लिक करेंगे, आप एडिट कर सकते हैं अब भी फ़िलहाल में। तो फ्रेंड्स यदि आपको कुछ एडिट नहीं करना है तो आपको नेक्स्ट जो है इंटरफेस इस तरीके से आप सेव करते चले जाएंगे और फाइनली आपको उसी इंटरफेस पे ओपन करना पड़ेगा, सेव एंड नेक्स्ट पे इस तरीके से। यदि आपको कुछ नेक्स्ट पे यदि कोई एडिट करना है तो आप एडिट कर सकते हैं, अब भी ये चांस प्रोवाइड करा रहे हैं। और यदि आप एडिट नहीं करना चाहते तो प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ये पेमेंट का ऑप्शन है फ्रेंड्स, आप किससे पेमेंट करना चाहते हैं, आप डेबिट कार्ड से या नेट बैंकिंग से या भीम यूपीआई से। तो फ्रेंड्स इससे आप इस तरीके से आप जैसे नेट बैंकिंग से क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यदि आप यूपीआई से करना चाहते हैं तो यूपीआई पे क्लिक करेंगे इस तरीके से और अपना जो बैंक का नाम है, आपका जो यूपीआई आईडी है इस पर क्लिक करेंगे और सिंपली अपनी जो यूपीआई आईडी इस पर क्लिक करेंगे, आपकी रिक्वेस्ट पहुंच जाएगी यहाँ पर। इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपकी रिक्वेस्ट आपकी फ़ोन पे पर पहुंच जाएगी। वहां से आपको क्या करना है, सिंपली क्लिक करना है और उसे पे कर देना, यहाँ से वो सबमिट हो जाएगा। इस तरीके से पूरा प्रोसीजर बताया फ्रेंड्स। एक और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पे, जो आपने प्रीवियस में आपने देखा होगा, अपना जो एप्लीकेंट नेम है, मिडिल नेम और लास्ट नेम, आप उसे चेंज नहीं कर सकते। तो आप उसे चेंज नहीं कर सकते क्योंकि वो ऑटोमेटिक फिल हो जाता है। उसके बाद में हम आपको बता रहे हैं, कोई इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि जो वो अपने आप जो फिल हो जाता है वो कोई वो क्या कोई प्रॉब्लम आ रही है? वो प्रॉब्लम क्या है कि पीसीआई की वेबसाइट की तरफ से बहुत सारे कैंडिडेट का क्या लास्ट जो नेम होता है वो नहीं होता है और बहुत सारे कैंडिडेट का लास्ट नेम होता है। तो आप जिन भी कैंडिडेट का लास्ट नेम नहीं है वो टेंशन ना लें फ्रेंड्स, क्योंकि आपकी जो डिप्लोमा मार्कशीट होती है वो सारे डॉक्यूमेंट वहाँ पर अपलोड हुए हैं, तो आपके मार्कशीट जो है वो मैच की जाएंगी, उसके बाद में आपको देखा जाएगा, उसके बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी उससे अकॉर्डिंग आपका नाम चढ़ाया जाएगा, जो रजिस्ट्रेशन होगा, लाइसेंस होगा उस पर जब आपको रजिस्टर्ड किया जाएगा, ना कि आपकी एप्लीकेंट आईडी है वो तो फ्रेंड्स वो कंपलसरी की गई है, आपका लास्ट नेम जरूर है, कंपलसरी है फिल करना। तो आपको इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, अदरवाइज आपको पूरा प्रोसीजर बताया है किस तरीके से आप इसमें फिल कर सकते हैं। ऑफिशियल साइट अच्छे से वर्क कर रही है, सभी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इस तरीके से कोई भी क्वेरी तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you.